हालो स्टुडेंट्स दिस वीडियो इस फॉर दे स्टुडेंट्स आज हम कॉंटिनु करेंगे आपके एसस्टी सब्जेक्ट के सिविक स्पार्ट कर चैप्टर नूबर 21 इससे पहले हमने नगर पंचायत नगर पालिका और नगर निगम के बारे में पढ़ा हैं आज हम का सबसे बड़ा लोगतंतर है जिसकी जन संख्या सबसे ज्यादा है यू हम रेट इन दे प्रीविस चैप्टर देट वी हैव अबाउट 6 लाग विलेट्स हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा हैं कि हमारे देश में लगभग 6 लाग गाउं हैं एंड़ कंट्री एरिया इस 33 लाग स्केर किलोमेटर और हमारी कंट्री का एरिया कितना है 33 लाग स्केर किलोमेटर है विलेच इस दा स्मॉलेस्ट यूने ऑफ अड्मिनिस्ट्रेशन गाउं जो हैं प्रबंधन का सबसे चोटा यूनेट है सबसे चोटी एकाई हैं we have at the national capital न्यू देली Central Government headed by President and Prime Minister हमारी जो राश्ट्री राश्धानी है दिली वहाँ पे हमारी केंद्र सरकार है जिसकी प्रधान की राश्ट्रपती और मुख्यमंत्री करते हैं But being a vast country, the government cannot take care of all the aspects all over the country So क्योंकि हमारा देश बहुत ही बड़ा है So एक ही government सारे प्रबंद को फूरे देश के प्रबंद को नहीं देख सकती है Therefore it is divided into 29 जो है राज्य है 29 राज्य है and 7 union territories और 7 केंदर शासित प्रधेश है कि हमारा देश जो है बहुत बड़ा है एक ही सरकार सारे aspects को नहीं देख सकती है इसी लिए इसको 29 राज्य और 7 केंदर शासित प्रधेश में बाटा गया है Every state has its own government headed by the governor हर एक राज्य की अपनी सरकार है जिसकी प्रदान की इसका governor और मुख्य मंत्री करता है functioning from the state capital जो के राज की जो राजधानी है वहां से काम करता है Union territories come under the central government और जो केंदर शासित प्रधेश हैं वह केंदर सरकार के अधीन आते हैं Even the states are quite large and so they are further divided into district क्योंकि राज्य भी बहुत बड़े बड़े हैं इसलिए उनको भी आगे जिलो में बाटा गया है For the purpose of administration ताकि उसका प्रबंध सही तरीके से हो सके The administration at district level is called district administration और जिला level के उपर जो प्रबंध होता है उसको हम जिला प्रबंध बोलते हैं Of district administration are called district administrator और जो officers होते हैं आफसर होते हैं जिला प्रबंधन के उनको हम जिला प्रबंधक कहते हैं Similarly, every village and town has its own form of governance which is called local self-government So, इसी तरह से हर गाउं और हर शेहर की अपनी एक सरकार होती है जिसको हम स्थानक सरकार कहते हैं About which you have already studied जिसके बारे में हमने अभी इस chapter में और इससे पहले पिछले chapter में पढ़ा है So, यहाँ पे government की forms given है सबसे पहले कौन आता है state government State के अंदर district आते हैं अलग-अलग जो किसके दोरह control किये जाते हैं district administration दोरह उसके बाद आती है local bodies, rural and urban Rural में कौन सी होती है? Rural self-government और urban में urban self-government, self-local government Nowadays, our state Punjab is being divided into 22 districts for administration purpose आजकर हमारा जो राजय पंजाब इसको 22 जिलों में बाटा गया है ताकि इसका परबंदन सही तरीके से हो सके It is generally said that progress of a country depends a lot on the good administration at district level और आमतार पर यह कहा जाता है कि एक देश का विकास जो है वह जिला परबंदन के उपर निर्भर होता है अगर जिले का जो district level के उपर administration वह अच्छा है तो हमारा देश विकास कर सकता है Since the lowest government unit of administration is district जैसे कि सरकार जो है उसका सबसे lowest part कौन सा है प्रबंदन का जिला district level It form an important part of state government's framework और यह राजय सरकार का जो बंतर है उसमें एक बहुत ही महतरपुरन रोल अदा करता है The district administration functions at following three levels और जो district administration है जिला प्रबंदन है वो तीन level के उपर काम करता है कौन कौन से फर्स्ट है district level की जिले का प्रबंदन तहसील और block level उसके बाद आती है तहसील या फिर block उसका प्रबंदन Third is city town village level Third पे जो हमने अभी पढ़ा शहर की जैसे की नगर निगम या नगर पालिका हो टाउन की हो या फिर गाओं का rural local self government हो District level functions are performed through district officers और जो जिला प्रबंदन के काम होते हैं वो जिला करमचारियों या अधिकारियों द्वारा किये जाते हैं In different government departments, officials have been appointed at the district level सरकार के अलग अलग जो विभाग हैं उनमें अलग अलग officers जो होते हैं उनको जिला level के उपर पॉइंट किया जाता है The highest official at district level is deputy commissioner और जो जिला प्रबंदन का सबसे उच्चा दिकारी होता है वो होता है deputy commissioner The officers of all other department are district education officer, district transport officer, district public relation officer, district agriculture officer और senior superintendent of police and DSP etc. इसके इलावा deputy commissioner के इलावा जो अलग अलग department हैं अलग अलग विभाग हैं जैसे कि education हो गया, transport हो गया, medical department हो गया इन सबके अलग-अलग officials होते हैं अलग-अलग officer होते हैं जैसे कि education को administer करने के लिए district agricultural officer है और ट्रांसपोर्ट को एड्मिस्टर करने के लिए district level के उपर district transport officer है इसी तरह से आगे अलग-अलग department के लिए अलग-अलग officers के name given है They all work under the supervision and leadership ये सभी proper तरह की निगरानी और leadership के अंडर काम करते हैं Thus, DC looks after all the activities in district So, जो deputy commissioner है वो जिले में जितनी भी activities जो काम हो रहे हैं उनको देखता है He has also to keep a watch on working of panchaiti raja institutions as well as urban local government और जो DC होता है deputy commissioner उसको गाओं की जो system होता है panchaiti raja system उसको भी देखना होता है as well as जो local urban local government होती है उसके भी प्रबंदन को देखना होता है He can dissolve the local bodies by sending a report to state government if he feels that they are not functioning properly वै किसी भी जो उस्थान के सरकार है उसको dissolve कर सकता है खतम कर सकता है अगर उस state government को अपनी statement send करके अगर उसे लगता है कि वै अच्छे तरीके से काम नहीं कर रही आगे district administration जिला प्रबंदन में कौन कौन से officers हैं जो काम करते हैं फिर्स चीफ मेडिकल ओफिसर सेकेंड दियो इस्टिक एडुकेशनल ओफिसर जो एडुकेशनल रिलेटर एक्टिविटीज करते हैं D.P.R.O. Department of Planned Resource Officer next is D.A.O. District Agriculture Officer SSP means Senior Superintendent of Police and last is District Judge so let's study about them functions of district administration the first and foremost function of district administration is maintenance of law and order through SP, DSP and Inspector of Police सबसे पहला और मुख्य काम जो होता है जिला प्रबंदन का वो है कानून को बनाई रखना किसकी मदद से? Superintendent of Police, Deputy Superintendent of Police और Inspector of Police की help से the second function of district administration is to maintain all land records and collect land revenue from the formals और दूसरा काम है उनका जिला प्रबंदन का जितनी भी जमीन है उसका record रखना और उसके उपर जो revenue है उसको इकठा करना Thirdly, all development works of district, education, agriculture, etc. are carried out under supervision of deputy commissioner और तीसरे नमबर पर जितने भी विकास के काम है जैसे कि वो शिक्षा के खेतर में हो या agriculture के बहाफ पे हो वो सभी काम जो है deputy commissioner की निगरानी के अंडर होते हैं Civil amenities like facilities to health, means of transport, education, maintenance of government buildings and roads are also looked after by various officers of district और इसके इलावा जितने भी सुविधाएं प्रदान की जानी होती है जैसे सेहत सबंदी, आवजाई के समबंदी, शिक्षा के समबंदी या फिर जितनी भी सरकारी इमारती या सडके हैं उनकी देखरे एक समबंदी इतने भी काम है, अलग-अलग जो अफसर होते हैं जिले के, उनके द्वारा किये जाते हैं There is separate judicial administration in every district to administer justice So, हर जिले में एक अलग जो है, नियाप्रबंध होता है, जो नियाएं का प्रबंदन करता है There are separate court dealing with the two kind of litigation दो तरह के जगड़ों के निप्टारे के लिए अलग-अलग court होते हैं अलग-अलग के चैरियां होती हैं The civil court deals with matters relating to property and money जो civil court है, वो किस चीज़ से related जो जगड़ों का निप्टारा करता है जमीन या फिर पैसे से सबंदित While criminal court deals with cases like theft, murder and criminal hazards इसके लावा जो criminal court है उसमें कोई भी चोरी के, murder के जहां किसी और crime के जो cases हैं उनको sort out किया जाता है The court of district judge is the highest court of district जो district judge का court है, वो highest सबसे उच जो अदालत है It supervises the functioning of civil as well as criminal court और यह क्या करता है? Supervise करता है, मतलब निगरानी रखता है civil और criminal courts की The highest criminal court in the district is that of the session judge जो सबसे उच अदालत होती है criminal court की वो होती है Session Judge while dealing with the civil cases जो civil cases का निप्टारा करती है The session judge is known as district judge और Session Judge को हम जिला judge भी कहते है Thus local self institutions of village, cities and official at the district level jointly run the administration of their state efficiently So सभी संस्थाएं जो के गाउन लेवल पर शेहर या फिर Officially जो जिला लेवल पर काम करती है सभी मिलकर काम करती है एक राज्य की प्रबंदन को अच्छे तरीके से चलाने के लिए Thus they reduce the boundary of center and state government on the democratic on the democratic setup So ये जो है वो केंद्रे और राज्य सरकार की जो boundary है यो लोग तंद्रीक सेटप है उसको reduce करती है ये डाज्य बड़े ट्रेके से लोगे लेवल जो एक राज़े ने झाले लाज्य वासे बहारे है